इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Kamdhenu Laboratories Lavan Bhaskar Churna एक आयुर्वेदिक पाउडर है जो वात और कफ दोष रोगों को संतुलित करता है और उनसे जुड़ी बीमारियों से बचाता है। यह उचित हृदय कार्यों को बढ़ावा दे सकता है, गठिया को कम कर सकता है और एंजाइना पेक्टोरिस और तपेदिक जैसी बीमारियों को कम करने के लिए प्रतिरक्षा को मजबूत कर सकता है। ये डिस्पेनिया, अस्थमा और खांसी जैसी श्वसन संबंधी बीमारियों के खिलाफ भी सहायक हो सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, वात और कफ दोषों को संतुलित कर सकता है और संबंधित संक्रमणों के प्रति प्रतिरक्षा का निर्माण कर सकता है। दो, एंजाइना पेक्टोरिस और फैथिसिस जैसी बीमारियों को कम कर सकता है। तीन, अस्थमा, खांसी और सांस की तकलीफ जैसी श्वसन संबंधी बीमारियों को कम कर सकता है। चार, कब्ज और अपच से राहत के लिए उपयोगी।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।